ओम नमः शिवाय। Vastu Gyan Ganga YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, dhan prapti के बहुत ही अच्छे उपाय बताने वाला हूँ। dhan prapti के ये उपाय बेहद ही चमत्कारी और प्रभावशाली हैं। पीली कौड़ी, कमल गट्टा, गोमती चक्र आदि के बारे में तो आपने बहुत सुना होगा। इनको घर में रखने से धन की प्राप्ति होती है। दोस्तों, कौन नहीं चाहता कि उसे पैसे पैसे की कमी हो। सभी ये चाहते हैं कि हमारे पास भरपूर पैसा हो। दोस्तों, आज हम आपको ऐसे ही कुछ उपाय बताने वाले हैं। अगर आप इन उपायों को करते हैं तो अवश्य ही आपको धन की प्राप्ति होगी। dhan prapti के ये बहुत ही चमत्कारी और प्रभावशाली उपाय आपको जरूर करने चाहिए। व्यापार में सफलता के लिए नित्य प्रातःकाल आपको दो तुलसी के पत्ते भगवान विष्णु के सामने चढ़ाने हैं। दो तुलसी के पत्ते भगवान विष्णु के सामने चढ़ाएँ। प्रतिदिन तुलसी के सामने दीपक जलाएँ और तुलसी जी में एक मोली का धागा आपको बांधना है। तुलसी माता को हल्दी और चावल अर्पण करें। तुलसी माता के गमले में एक रुपये का सिक्का और पीली कौड़ी डाल दें। तुलसी माता से dhan prapti के लिए प्रार्थना करनी चाहिए। इससे माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु प्रसन्न हो जाते हैं, भरपूर dhan prapti का आशीर्वाद देते हैं। आकस्मिक धन लाभ के लिए बृहस्पतिवार को बहते हुए पानी में हल्दी की दो गांठें बहानी चाहिए। एक नारियल ले लें और नारियल में दो हल्दी की गांठें बांध करके पीले धागे से और बहते हुए जल में प्रवाहित करनी चाहिए। साथ ही एक झाड़ू मंदिर में दान करनी चाहिए। कहते हैं कि झाड़ू मंदिर में दान करने से माता लक्ष्मी विशेष प्रसन्न हो जाती हैं, घर में भरपूर धन आता है। दोस्तों, dhan prapti के लिए माता लक्ष्मी के सामने प्रतिदिन शाम को दीपक जलाना है। शुक्रवार के दिन नौ पुष्प नौ लौंग माता को अर्पण करें, माता को खीर का प्रसाद अर्पण करें और dhan prapti के लिए प्रार्थना करनी चाहिए। घर के अंदर श्री यंत्र, वास्तु दोष निवारण यंत्र, व्यापार वृद्धि यंत्र, कनक धारा यंत्र, यह चार यंत्र जरूर रखने चाहिए और प्रतिदिन इनके सामने दीपक जलाना चाहिए। श्री महालक्ष्मी नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। सबसे पहले यंत्रों को पंचामृत से स्नान कराएँ, उसके बाद में टीका लगाएँ, फिर आपको माता लक्ष्मी के पास इनको रख देना चाहिए। इससे आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। घर के अंदर कुबेर, माता लक्ष्मी की मूर्ति या फोटो अवश्य रखना चाहिए। प्रतिदिन माता के सामने दीपक जलाना चाहिए। तुलसी माता और घर के मेन दरवाजे पर भी तो दीपक जलाना चाहिए। इससे घर में भरपूर धन आता है। दोस्तों, अगर आपको पैसे की परेशानी है, प्रॉब्लम हो रही है, मेहनत अच्छी खासी करते हैं लेकिन पैसा नहीं रुक पाता, जिसकी वजह से आप टेंशन में रहते हैं, तो आपको टेंशन करने की कोई आवश्यकता नहीं है। यह उपाय जो हम आपको बता रहे हैं, अगर आप ये उपाय करते हैं तो आपको भरपूर धन की प्राप्ति होगी। धन प्राप्ति के साथ साथ में घर में सुख और समृद्धि का वास भी होगा। अपार धन प्राप्ति के लिए शुद्ध आचरण और शुद्ध विचार का होना बहुत ही जरूरी है। दरिद्रता, गरीबी या कर्ज से छुटकारा पाकर धनवान बनने के लिए आपको ये उपाय जरूर करने चाहिए। विष्णु लक्ष्मी जी की पूजा करें। परमेश्वर के तीन रूपों में से एक भगवान विष्णु को पालनहार माना जाता है। विष्णु ने ब्रह्मा के पुत्र भृगु जी की पुत्री लक्ष्मी से विवाह किया था। शिव ने ब्रह्मा के पुत्र दक्ष की कन्या सती से विवाह किया था। विष्णु ही व्यक्ति को सुख, शांति और समृद्धि देने वाले देव हैं। विष्णु जी की पूजा और प्रार्थना करने से लक्ष्मी जी प्रसन्न होती हैं। लक्ष्मी जी के अठारह पुत्र भी प्रसन्न होते हैं, उनकी पूजा करनी चाहिए। विष्णु लक्ष्मी का बड़ा सा चित्र घर में रखना चाहिए। सालग्राम भगवान की नित्य पूजा पंचामृत के स्नान के साथ चंदन आदि लगाकर करनी चाहिए। विष्णु लक्ष्मी मंदिर में प्रति शुक्रवार को लाल रंगों के पुष्प अर्पण किए जाते हैं। माता को सफ़ेद मिठाई अर्पण करें। सफ़ेद मिठाई पर केसर और इलायची रख करके माता को समर्पित करें। शुक्रवार के दिन दक्षिणावती शंख में जल भर करके भगवान विष्णु का अभिषेक करें। इस उपाय से माता लक्ष्मी प्रसन्न हो जाती हैं। प्रतिदिन सुबह उठकर के विश्वास पूर्वक भी यह विचार करें कि लक्ष्मी माता आने वाली हैं। इसके लिए घर को साफ सुथरा करने और स्नान आदि से निवृत्त होने के बाद घर में माता लक्ष्मी के सामने गुलाब के पुष्प जरूर अर्पण करने चाहिए। भगवान का पूजन करने के बाद अंत में दहली की पूजा जरूर करें। घर के दरवाजे पर थोड़े से चावल जरूर डालने चाहिए, थोड़ा सा पानी भी डालना चाहिए और घर के मेन दरवाजे पर स्वास्थ्य चिन्ह बनाना चाहिए। दोस्तों, बंद किस्मत खोलने के लिए आपको एक उपाय भी करना चाहिए। सबसे पहले आप ताले की दुकान पर किसी शुक्रवार को जाएं और एक स्टील या लोहे का ताला खरीद लें, लेकिन ध्यान रखें ताला बंद होना चाहिए, खुला ताला नहीं लेना है। ताला खरीदते समय उसे ना तो दुकानदार खोले और ना ही आप खोलें। ताला सही है या नहीं यह जांचने की कोई आवश्यकता नहीं है, बस बंद ताले को खरीद कर ले आएं। उस ताले को एक डिब्बे में रखें और शुक्रवार की रात को ही अपने सोने वाले कमरे में बिस्तर के पास रख लें। शनिवार सुबह उठकर के स्नान आदि से निवृत्त होकर ताले को बिना खोले किसी मंदिर या देवस्थान पर रखाएं। ताले को रखकर बिना कुछ बोले बिना पलटे वापस घर आ जाना चाहिए।
विश्वास और श्रद्धा रखें, जैसे ही कोई उस ताले को खोलेगा, आपकी किस्मत का ताला खुल जाएगा। यह उपाय बेहद ही चमत्कारी और प्रभावशाली है। गाय को गुड़ खिलाएँ। धन प्राप्ति के लिए गौ माता की पूजा बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है। आपको थोड़ा सा आटा लेना है और उसमें थोड़ा सा गुड़ मिला लेना है। दोनों का मिश्रण कर रोटी बना लें या रोटी पर गुड़ रख लें और सायकाल को गुरुवार के दिन गौ माता को यह खिलाना प्रारंभ कर दें। शुक्रवार को पीले कपड़े में पाँच कौड़ी और केसर तथा गोमती चक्र और एक चांदी का सिक्का बांधकर माता लक्ष्मी के सामने रख दें। श्री महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र का ज़्यादा से ज़्यादा जाप करें, फिर उसे आप अपनी तिजोरी में रखें। इससे भरपूर धन की प्राप्ति होती है। अपनी तिजोरी में दस के लगभग इक्कीस या इकतीस नोट रखें। जेब में हमेशा कुछ सिक्के रखें। खुद को धनवान मानना शुरू कर दें और उसी तरह से कपड़े पहनें। जो भी आप खरीदना चाहते हैं, उसके बारे में कल्पना करें। जो लोग खुद को दरिद्री मानते हैं, वे हमेशा ही दरिद्री रहते हैं। जो अपने आप को पैसे वाला मानते हैं धीरे धीरे माता लक्ष्मी की उन पर कृपा होने लग जाती है। कहते हैं कि व्यक्ति की जैसा पहनावा खान पान और सोच होती है, व्यक्ति का जीवन उसी प्रकार से व्यतीत होता है। हमेशा सकारात्मक सोचें, खुद को साफ और स्वस्थ रखें, प्रतिदिन मंदिर जाएँ और जो मिले उसके लिए धन्यवाद देने के लिए के साथ साथ अपनी नई मांग रखें। उस मांग की पूर्ति का आप इंतजार करें, भगवान आपकी इच्छा अवश्य पूरी करेंगे। प्रतिदिन गौए और को और कुत्ते को रोटी खिलाएँ। काले कुत्ते को शनिवार के दिन सरसों के तेल से चुपड़ी हुई रोटी खिलानी चाहिए। इससे धन प्राप्ति आ रही व्याधाएं दूर हो जाती हैं। प्रति गुरुवार को पीपल के वृक्ष के नीचे दीपक जलाएं और वहां पर जल चढ़ाएं और उनकी परिक्रमा करें। इस उपाय से आपकी किस्मत बदलेगी। शनिवार के दिन शनिदेव को तेल अर्पण करें और नारियल चढ़ाएं। ओम नमः।